हेलो गाइज, वेलकम तो धनुका एक्रिकेट मी, आज अपन डिसकस करने वाले हैं इंसेक्ट टेक्सोनॉमी और आप इस चैनल पर अगर नए है तो किरबर चैनल आप सब्सक्राइब कर लाएं थाकि जो आने वाली वीडियोज हैं, उनकी नौटिफिकेशन आपको टाइम लि मोनेरा किंग्डम, तो हम यहां सिर्फ बात करने वाले हैं अनिवल किंग्डम के बारे में, ठीक है, अनिवल किंग्डम को दो पार्ट में डिवाइट किया गया है, एक है इन वर्टिवरेट्स और दूसरा आपका वर्टिवरेट्स, इन वर्टिवरेट्स होते हैं जो नोन second आपका tissue level जिसमें आते हैं phylum need area तो इसमें आपके jellyfish आते हैं और third जो है आपका part organ and system level तो इसको divide किया गया है दो part में एक ओल माटा और कोल माटा जिनमें body cavity नहीं होती है मतलब उनमें hollow space होता है ठीक है जिनमें phylum आते हैं platyhelminthus और phylum nematoda phylum platyhelminthus की बात करें जिसमें आता है आपका flat warm और phylum nematoda में आते हैं सारे nematodes और nematode की बात करें तो यह pseudo coalmit होते हैं मतलब half body cavity इनमें present होती है ठीक है अब बात करते हैं अब कोल माटा की जिसमें body cavity present होती है इसमें चार phylum आते हैं पहले आपका phylum इनलीडा इनलीडा phylum में आपके आते हैं earthworms और जो worms रहते हैं नेक्स आपका phylum आर्थोपोडा यह हमारे लिए important है क्योंकि इसी बात है class insecta तो इसको हम आगे detail में discuss करेंगे तो नेक्स आपका phylum जिसमें आते हैं snails और octopus नेक्स्ट आपका phylum इकनोडर्माटा जिसमें आते हैं आपके starfish जो की aquatic होते हैं ठीक है यह था आपके इन वर्टिव्रेट्स अब हम बात करते हैं वर्टिव्रेट्स की तो वर्टिव्रेट्स को आप देखेंगे 5 classes में divide किया गया है ठीक है यह 5 classes क प्रण कों से हम इने देखते हैं first class species class species में दो सब category है काटी लेजिनियस फिस और एक बॉनी फिस जो काटी लेजिनियस फिस रहते हैं उन्हें सार्क आते हैं ठीक है उन्हें काटीलेज पाई जाते हैं जो की smooth elastic tissue होता है एक तरह से बोनी होता है और second आपका बॉनी फिस बॉ लें डिजार्स हो गया, snaks हो गया, turtles हो गया, यह सब आते हैं, class apes के बात करना तो इसमें सारे birds species आते हैं और fifth में बात करना तो class में में लिया की जिसमें सारे animals और human beings आते हैं, ठीक है यह animal kingdom की classification की बात करें, road classification की तो किस ने दिया था, hymen ने दिया था, यह आपको याद लाइन हो घाता करें दिखते हैं तो अब हम देखते हैं डेखतें हैं डितेल में फाईलम। आर्थपुरा यह नुड को आप समझे ले शक्रिसोटं को ले सकते हैं ताकि आपको याद करने में दिक्कत झमाता है तो टीक है GOR इसमें आते हैं marine fossils ठीक है इसका class है Trilobita और example है Trilobite जो की extinct group है extinct group मतलब यह बिल्कुल present नहीं है यह खतम हो चुके है इनके only fossils present है यह जिसको हम इंदिये बोलते हैं जीवास में ठीक है second sub file है आपका chelisrata चelisrata में कौन से class आती है आर्किनीडा इसमें स्पाइडर माइट स्टिक्स एगरिकल्चर के साफ से देखा जातों हम माइट के स्टेडी करते हैं और स्पाइडर भी इंपोर्टेंट नेश्रल लिंविज है थर्ड है आपका crustacea इसमें आता है class अपका mello coast रेका आता है जिसको crustacea भी कहते हैं और इनमें एक्जामपल है क्रेप्स केकडा हो गए रोप्स्टर हो गए स्रीम्स हो गए जिनको हम जींगा भूलते हैं ठीक है फूर्थ है आपका मैरी पोडा मैरी पोडा में आते हैं चार क्लासे आते हैं वट हम दो देखेंगे चीलो पोडा डिप्लो पोडा सिंफाइला और जो पौड़ो पोडा classes है इसके जो इंसेक्ट है वो अच्छे सा इडेंटिफिकेशन नहीं हो पाए है तो हम चीलो पोडा के एक्जामपल मतलब जिनमें जो विंगलेस होते हैं और टेरी गोड़ की बात करें जो जिनमें विंग प्रेजेंट होता है ठीक है और 6 आपका उनाइको फोरा जिसमें आता है क्लास आपका उनाइको फोरांस और इसके एक्जामपल है वेलवेट वर्म्स या फिर आपके पेरिपेटस कौन से सफाइलम आते हैं तो यह आपका आता है क्रस्टीशिया मैरी पोड़ा और हैग्जापोड़ा क्यूंकि इनके जो माउस और गन रहते हैं वो मैंडिवलेट्स टाइप के रहते हैं इसका इनको मैंडिवलाटा गुरूप में रखा गया है ठीक है नेक्स और और एक फुरांस आते हैं जो कि यूणी रेमिया सब फाइलम या सब ग्रूप में आते हैं ठीक है तो अब हम देखते हैं क्लासिफिकेशन आ ओफाइलम आर्थोपोड इससे पहले अम आर्थोपोड की करेक्टर देख लेते हैं क्या कहा इंपॉडेंट करेक्टर हैं और साथ इनका जो है जी अई सीक्ट आपके संक्ति आप आप apan Andina की अपने के हम आपर आप से लेक्ति हैं चाहे इनकी और back legs की बात करें ठीक है तो इस सारे paired में रहते हैं fourth important point है ये chitinius एक दूस्कोलेटन से बने होती है इनकी body तो chitin आप जानते हैं क्या होता है chitin से मिलके बना होता है ये आर्थोपोड़ा का जो body structure होता है ठीक है और insect की बात करें तो उनका भी जुब रहता है chitinius skin ही रहता है या body wall रहता है और इनमें ventral nervous system पाय जाता है और जो dorsal में है वो heart पाय जाता है ventral मतलब जो पीछे का पाठ है और dorsal मतलब जो आगे का पाठ है और इनकी जो body cavity होती है वो hemo silik body cavity होती है insect की बात करें तो उनमें hemo limb फाय जाता है ठीक है जो कि उनकी body cavity में flow होती रहता है और next important point है इनका इनका जो circulatory system है जो blood circulatory system है वो open type होता है तो overall यह main character है किसके आर्थोपोडा के यह आप को याद रखने है बागी और वी कुछ important characters है वो आप देख सकते हैं तो जैसे कि मैंने बता है phylum orthopoda को साथ classes में डिवाइट किया गया है classify किया गया है ठीक है unicopora, crustacea, arcanida, chilopoda, diplopoda, trilobita और exopoda अगर आप jrf exam की त्यारी कर रहे हैं तो यह चीज important आपके लिए ठीक है और भी other state exam में भी पूछे जाते हैं orthopoda की classification तो इसे अब आपके याद रखना है तो आप हम one by one जो orthopoda की classification है जो classes है वो हम देखते हैं ठीक है first time का unicopora जिसके example है peripatis या velvet form आप diagram में देख रहोंगे यह velvet form है यह कुछ इस्तरा का दिखता है इनका एक important point यह है कि जो phylum orthopoda और phylum analita है इसके बीच में क्या करता है link connect करता है मतलब इन दोनों का समझी है कि यह modified form है ठीक है यह आप याद रखिए आप second बात करते हैं crustacea crustacea मतलब क्या होता है cell तो आप देख सकते हैं जो इनका diagram है चाहे हो crab हो चाहे हो lobster हो यह cell के form में होते हैं अब इनका important character हम देख लेता है इन में two pairs of antenna पाय जाता है और five pairs of flex पाय जाता है यह आप डाइग्रा में देख सकते है और respiration जो होता है वो gills के थूरू होता है यह important है क्योंकि aquatic होता है तो इसलिए gills के थूरू respiration होता है body divide जो रहती है वो cephalothorex और abdomen में रहती है तो जो आगे का part है इसको हम कहते है cephalothorex और पीछे के body है वो कहते है अपन abdomen ठीक है और इनमें एक excretory organ पाय जाता है जिसको हम कहते है green glands जो की pair के form में होते है यह सारे इनके थे important characters इनको आपको याद रखना है तो आप next अपन देखते है classes थाड़ है आपका classes आरके नीड़ा ठीक है इसमें जो आते हैं आपके spider, scorpion, ticks, mites ठीक है और इनका important character हम देखते है इनका respiration होता है वो book lungs के थूरू होता है यह important point है और जारत में पूछा भी गया है तो आपको याद रखना है बाकी हम अगर crustacea class की बात करें तो उनमें किस्से होता है respiration गिल्स के थूरू होता है ठीक है इनमें four pairs of plex पाई जाता है और इनमें antenna absent होता है आप देख सकते हैं डाइग्राम में अब fourth आपका चीलो पोड़ा तो चीलो पोड़ा जो है इसका example है centipids आप देखें centipids जिसको हिंदी में कन खुजुरा भी कहते हैं और इनका जो first pair of segment जो claw रहता है जो आगे का इनका legs रहता है सबसे आगे का इनमें क्या पाई जाता है तो बस यह point आपको याद रखना है fifth है आपका डिप्लो पोड़ा ठीक है डिप्लो मतलब two होता है पोड़ा मतलब legs और इसके example है millipids आप देख सकते हैं इनके जो legs होते हैं वो milli size के होते हैं ठीक है तो इसलिए इनका नाम millipids रखा गया है six number है आपका Trilovita जो की extinct group है जो बिल्कुल अभी present नहीं है आप diagram में देख सकते हैं यह एक जिवास में ठीक है यह fossils है जो की यह marine fossils का लाते हैं क्योंकि यह aquatic थे इनका कुछ इस तरह यह कुछ दिखते थे अब बात करते हैं last hexapoda अब इनके अपन कुछ क्रेक्टर्स देखते हैं जो आपको पता ही होगा इनका बोड़ी रहता है वो थ्री पार्ट में डिवाइड रहता है head, thorax और abdomen में इन में जो है three pairs of plex पाये जाता है आप देख सकते हैं जिते भी adult form के structure adult form के जो insect है ठीक है और one pair of wings present होता है one pair of antenna present होता है two pair of antenna किसके में था crustacea class में यह आप कहा देखना है respiration जो होता है internal air tubes जिसको हम क्या कहते हैं trachea ठीक है यह trachea के तुरू respiration करते है और इन में क्या होता है metamorphosis पाय जाता है जो कि incomplete है complete होता है during development और इनका जो body रहता है exoskeletor रहता है वो किसे बने रहता है cuticle से बने रहता है chitin और cuticle से मिलके बने रहता है यह इनके main characters है और भी इनके characters है आप book follow कर सकते है डीटेल में पढ़ने के लिए आपने आर्थरपुड़ा के classification आपने समझ लिया होगा वो कला था आपका systematics तो systematic के अंदर हम क्या पढ़ते है taxonomy और evolution यह इसके main category है systematics के वागे हम देखते है taxonomy क्या होता है taxonomy जो है इनके father है car, linear, यह आपको आदेखना important है taxonomy क्या science है taxonomy में हम classification ठीक है किसी भी जीव का classification करते है उनको वर्गी करन करते है या उनको order में जमाते है तो यह चीज कहला आती है taxonomy ठीक है और taxonomy के अंदर हम क्या पढ़ते है nomenclature और classification तो जो actual classification है वो किसके अंदर पढ़ते हैं taxonomy के अंदर nomenclature हम किसी का भी नाम करन करते है ठीक है इसमें आता है इसमें आता है classification करते है इसमें हम क्या करते है इसमें हम स्टेडी करते है evolutionary relation और phylogini phylogini मतलब इसमें कहां से evolve हुए है तो उनके पूरी जो पिछली प्रजाती उसका study किया जाता है और evolutionary relation में मतलब जो insect evolved हुए है उनका कैसे दूसरे के साथ संबंद है या relation है ठीक है यह gamma taxonomy में आता है अब देखते हैं classification का basis क्या है तो classification का basis की बात करें तो किसी भी organism को क्या करना ordering करना large group और organism based on certain character into small group किसी भी organism को क्या करते है उनके character को देखके उनको small group में क्या करते है डिवाइड करते है उनको order में रखते है ठीक है यह होता है classification का basis अब जो classification का basis होता है किसके उपर based होता है evolutionary relationship पे ना कि superficial resemblance पे evolutionary relationship बतने जिसमें आपको बताया कि जो insect evolve होता है या पहले के जो insects पाई जाते थे ठीक है थोड़े Asian time की बात करें तो वो किस तरह evolve हो है उनका क्या relationship है इस बेस पे हम character देखके classification करते है superficial resemblance की बात करें तो हम उनकी जो basic structure की बात करें वो देखके हम judge नहीं करते है या उनको classify नहीं करते है तो यह जानना जोरी रहता है कि इंसेक कहां से evolve है और उनकी character match कर रहे है कि नहीं कर रहे है यह चीज़ देखा जाता है और कुछ जिसे की बात की जाए external structure देखा जाता है ठीक है internal character देखा जाता है उनकी developmental history देखी जाती है और इनकी physiological data देखी जाती है कि इनका जो physiological organ है या physiological process है वो कैसे होता है और cytogenetic data देखा जाता है कि वो किस-किस insect के साथ उनका gene match कर रहा है कि या वो उसी प्रजाती के है कि नहीं है इस बेस पर classification total किया जाता है अब बात करें biological system of classification क्लासिफिकेशन जो की जिसको हम क्या कहता है hierarchical concept of classification यह आपको याद रखना है जो biological system of classification हो क्लासिफिकेशन है hierarchical concept of classification और सबसे प्रें इंट्रोड्यूस किस नहीं किया था काल ओन लीनियस नहीं किया था 7058 में यह important point आपको याद रखना है अब आप figure में देख रहोंगे sporoptera Lutera जिसको हम बोलते हैं tobeko caterpillar या cutworm तो इनका हम taxonomic इनका हम systematic position देखते हैं कि किसी category में इनको divide किया गया है तो first आता आपका जो sporoptera की बात करें तो उनका kingdom क्या है animalia है ठीक है सारे और्थोपोड़ा के kingdom में आते हैं इनका class क्या insect है ठीक है अब मैंने green color में सो किया है sub class, sub order, sub family super family और sub family तो यह optional रहते हैं इनको include आप कर भी सकते हैं और नहीं कर सकते हैं बागी जो चीज़े हैं जो बागी systematic position है जैसे कि kingdom, phylum, sub phylum तो यह लिखना important रहता है ठीक है और class के बाद सबसे important चीज़ क्या आता है order हम order रहते हैं कि lepidoptera है, colioptera या फिर hemioptera तो autobiography cutter कौन सा order में आता है lepidoptera में आता है इनकी family के बात करें तो यह noctudy में आती है noctudy क्या मतलब होता है noctudnal होता है यह rat को ही active होता है यह इनका main character इस current family जो है इनके noctudy में रखी गई है बाकी आप बात करें helicore parmichera gram port borr उसकी family noctudy आती है mostly जो motht होते है वो उनकी family क्या आती है अब genus इनकी क्या है इस poroptera जो कि इनका scientific नहें और species leutera तो इस poroptera leutera इनके genus species हो गया तो इस तरह हम क्या करते है systematic position बनाते है तो अब बात करते हैं function of species जैसे की बात हम कर रहे था इस poroptera leutera की तो leutera जो species है उनके main क्या function है तो reproductive community उनकी होती है मतलब यह सेम species है वह आपस में क्या कर सकते है mating कर सकते है second is ecological unit ecological unit के बात करें मतलब वह सेम है भी टाट है बजाते हैं और उनके food होते हैं वह भी similar types के होते हैं genetic unit के बात करते हैं तो जो same species है तो उनका जो gene है वह एक दूसरे से match करता है तो overall यह इनके functions है अब हपन बात किये थे norman glacier की norman glacier क्या है किसी का भी organism का naming करना नाम करन करना ही norman glacier कहलाता है तो हम norman glacier do type से करते हैं first common name और दूसरा scientific name ठीक है इसको आगे हम देखते हैं first हम बात करते है common name common name जो norman glacier किया जाता है वह किस बेस पर किया जाता है reason to reason country to country जो local language में अगर आब बात करें तो local language में लोग naming उसी कर देते हैं जैसे कि aphid की बात करें तो लोग mahu कहते हैं ठीक है और भी other local names है तो यह depend करता है बात के जाए grasshopper की sorry locust की बात के जाए तो इसको European countries में काड़ा कहते हैं ठीक है और कुछ other countries में कहते हैं sort on grasshopper और common name की बात करें तो यह हर जगे available नहीं होता है जैसे की बात करें square buck की ठीक है तो यह जो है square buck यह एक ही नाम है इसका other common name नहीं है third important point है इसका common name क्या रहत है कभी-कभी different order के जो insects रहते हैं ठीक है उनके same type की common name भी रखा जाता है जैसे की बात करें आपन housefly और dragonfly तो housefly कौन से order का है टेर order का है और dragonfly की बात करें तो odonata order की है बट यह दोनों different insect है different order के है different species के हैं बट जो name है वो थोड़ी सी common है fly fly homonym की बात करें मतलब एक जैसा है एक समान तो कभी-कभी हम क्या करते हैं दो different ठीक है टाइप के insect जो रहते हैं उनका same name कर देते हैं जैसे कि example ball bomb cotton में जो important paste लगते हैं उनको हम क्या करते हैं ball bomb करते हैं जैसे कि American ball bomb हो गया जो कि हेलिक और पार्मीजे रहा है Pactinophora हो गया जो कि इसको हम क्या बोलते हैं pink ball bomb बोलते हैं तो वो same name हो गया ठीक है अब हम बात करते हैं synonym या समानार्थी तो कुछ insects रहते हैं जिनके हम एक से ज्यादा नाम रखते हैं या प्रजेंट होते हैं जैसे कि बात करें अपन ग्राम पोर्ड वोरर ठीक है जिसको अमेरिकन ball bomb भी का जाता है ठीक है इसका scientific name क्या है है अब हम देखते हैं scientific name scientific name किस बेस्पी किया रखा जाता है तो यह जो rule होता है इंटरनेशनल code for zoological nomenclature की साब से होता है ताकि जो सारे जगों में एक जैसा नाम हो ठीक है एक जैसा नाम रखा जाए तो यह कोंताय करता है इंटरनेशनल code for zoological nomenclature अब इसके अंतर के घ्टाते है binomial nomenclature और Rudy-nomenclature binomial nomenclature क्या होता है जिसमें only हम क्या करते है genus और species का naming करते है मतलब बस only two names का use होता है जैसे की sporoptera, lutera ठीक है अब होता है दूसरा trinomial nomenclature, जिसमें 3 words यह करते है जिसमें include करते है किसको सब-specieses दिबात करें आपन हैड लौउस की बात करें तो इनका इंक बास्ञ आपने बाद करते हैं आपनेम केVAเปूल है इनका पैडिकूलस हुमनारव में और सब्सकाहिछ रहे हैं यह से आउब पादे की बुक फॉलू कर सकते हो